नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। 2022 हरितालिका तीज 30 अगस्त, पूजा विधि, सास की थाली। दोस्तों, हिंदी पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि को हरतालिका तीज मनाई जाती है। हरितालिका तीज का व्रत भगवान शिव और माता पार्वती को समर्पित है। महिलाएं यह व्रत अपने पति की लंबी उम्र और कुंवारी कन्याएं मनचाहा वर पाने के लिए रखती हैं। पुरानी मान्यताओं के अनुसार जो महिलाएं हरितालिका तीज का व्रत पूरी विधि विधान से रखती हैं, उन्हें अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है। मान्यता है कि भगवान शिव जी को पाने के लिए माता पार्वती ने भी यह व्रत रखा था। इस तिथि पर भगवान शिव जी माता पार्वती के साथ ही भगवान गणेश जी की भी पूजा की जाती है। यह व्रत कठिन व्रतों में से एक माना जाता है, क्योंकि यह व्रत निर्जला रखा जाता है। इस साल हरतालिका तीज का व्रत 30 अगस्त दिन मंगलवार को रखा जाएगा। यदि आप भी हरतालिका तीज का व्रत रखकर अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए व्रत नियम के अनुसार विधि विधान से पूजा करें। आज हम आपको इस वीडियो में हरतालिका तीज के शुभ मुहूर्त के बारे में बताएंगे। साथ ही साथ पूजा विधि और सास की थाली में क्या रखें ये भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को एक लाइक तो बनता है, साथ ही माता पार्वती के लिए कमेंट में ज़रूर लिखें जय उमा पार्वती नमः। साथ ही साथ वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इस बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कहते हैं कि जिसने भी एक बार हरतालिका तीज का व्रत प्रारंभ किया तो अपने पूरे जीवन भर इस व्रत को रखना चाहिए। वैसे तो पति के आयु के लिए तथा धन सुख समृद्धि प्राप्त करने के लिए और भी कई व्रत आदि किए जाते हैं, लेकिन ये जो हरतालिका तीज का व्रत है ये बहुत ही शुभ और बहुत ही कठिन होता है। शुभ इसलिए क्योंकि यह पति की लंबी आयु के लिए और सुख समृद्धि के लिए होता है और कठिन इसलिए क्योंकि यह निर्जला रखा जाता है। लेकिन जो भक्त माता पार्वती और भगवान शिव का नाम लेकर स्मरण कर कर इस व्रत को करते हैं, वो इस कठिन व्रत को भी पूरा कर लेते हैं। इसमें चूँकि बारिश का महीना चल रहा है और इसमें कुंवारी कन्याएं तथा जिनका विवाह अभी नहीं हुआ वो भी अपने यानी कि इस यानी कि हरतालिका तीज का व्रत का संकल्प ले सकती हैं। इस दिन चाहें तो आप अपने सामर्थ्य के अनुसार फलाहार अगर लेना चाहती हैं तो आप फलाहार के लिए संकल्प लें। अगर आप निर्जला व्रत रखना चाहती हैं तो आपको हमेशा ही निर्जला व्रत रखना चाहिए, क्योंकि निर्जला व्रत का संकल्प लेने के बाद तोड़ा नहीं जाता। इस व्रत के लेने के बाद तोड़ने का मतलब है कि भगवान शिव माता पार्वती को नाराज करना। जब व्रत संपूर्ण होने के बाद ही फिर इसे तोड़ें। लेकिन जिनका सामर्थ्य नहीं है वो इस व्रत को फलाहार के साथ भी रख सकती हैं या फिर पानी के साथ।
सबसे पहले बात करते हैं हरितालिका तीज व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। उदया तिथि के आधार पर हरतालिका तीज का व्रत 30 अगस्त को रखा जाएगा। तृतीया तिथि प्रारंभ होगी 29 अगस्त सोमवार दोपहर तीन बजकर बीस मिनट से तृतीया तिथि समाप्त होगी 30 अगस्त मंगलवार दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक। हरतालिका तीज सुबह के पूजा मुहूर्त रहेगा सुबह छः बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट तक। प्रदोष काल हरतालिका पूजन का मुहूर्त रहेगा सुबह छः बजकर बयालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक। जानते हैं हरतालिका तीज व्रत के नियमों के बारे में। हरतालिका तीज का व्रत निराहार और निर्जला किया जाता है। इस दिन महिलाएँ अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त करने के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। जिस दिन आपने उपवास रखा है, उस दिन सुबह से लेकर अगले दिन तक यानी कि सूर्योदय तक आप जल ग्रहण नहीं कर सकते। व्रत व्रती महिलाओं को व्रत के अगले दिन सूर्योदय के बाद ही यानी कि आचमन के बराबर थोड़ा सा जल लेकर व्रत खोलना चाहिए। फिर फिर बाद में आप भरपूर मात्रा में जल ले सकती हैं। हरतालिका तीज का व्रत कुमारी कन्याएँ और सुहागिन महिलाएँ दोनों ही कर सकती हैं। मान्यताओं के अनुसार दोनों ही यानी इस व्रत को करने के बाद जब कोई लड़का या, या महिला लड़की या महिला एक बार इस व्रत को शुरू कर देती हैं तो प्रत्येक वर्ष इस व्रत को यानी कि नियम के अनुसार करना पड़ता है, बीच में नहीं छोड़ना पड़ता। यह व्रत के साथ साथ यानी कि भगवान शिव माता पार्वती का भी पूजन जरूर करें और इसे बीच में ना छोड़ें। यह व्रत को महिलाएँ यानी कि महिलाएँ के द्वारा अपने सुहाग की लंबी उम्र के लिए किया जाता है। इसलिए इस पावन तीन दिन पर महिलाएँ इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे कि आप अपने पति के साथ किसी भी प्रकार का कोई भी वाद विवाद ना करें और ना ही उनका दिल दुखाएं। व्रत रखने के बाद महिलाएं इस दिन विशेषकर ध्यान रखें कि सोलह श्रृंगार करना ना भूलें। महिलाएं नए वस्त्र पहने और सज धज कर व्रत रखें रखें। इसके अलावा इस दिन सभी व्रती महिलाएं रात भर जागरण भजन जरूर करें और पूजन करें। ऐसा करना अति शुभ माना जाता है। जानते हैं हरतालिका तीज व्रत की पूजा विधि के बारे में। वो महिलाएं जो हरतालिका तीज का व्रत या फिर रखना चाहती हैं या फिर रख रही हैं, वो इस दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि के बाद व्रत करने का संकल्प लें। हरतालिका तीज व्रत की पूजा प्रातःकाल और प्रदोष काल में की जाती है। पूजा के लिए सबसे पहले पूजा स्थल को अच्छे से साफ सफाई कर लें। अब एक चौकी लगाएं और उस पर भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। अब एक दीपक प्रज्वलित करके भगवान गणेश जी की को तिलक करें और दूर्वा अर्पित करें। फिर भगवान भोलेनाथ को फूल, बेलपत्र, धतूरा, भांग अर्पित करें, शमी के पत्र अर्पित करें और माता पार्वती के सुहाग की जो सोलह श्रृंगार की वस्तुएं हैं वो अर्पित करें।
सूर्य के अस्त होने के बाद प्रदोष काल में भी पूजा करें। तीनों देवी देवताओं से पुष्प यानी वस्त्र उन्हें अर्पित करने के बाद हरतालिका तीज व्रत की कथा पढ़ें और सुनें। साथ ही साथ गणेश जी की आरती करें और भगवान श्री माता पार्वती की आरती करें, शिव जी की आरती करें और आरती उतारने के बाद उन्हें भोग लगाएं। हरितालिका तीज से एक दिन पहले महिलाएं मेहंदी लगाती हैं। हरितालिका तीज के दिन सुबह स्नान आदि करके सोलह श्रृंगार जरूर कर देना कर लेना चाहिए और माता पार्वती भगवान शिव की पूजा विधिवत करनी चाहिए। और इस दिन अपनी सास की थाली को, जो आपको सास को देनी है, उसे विधिवत आप उसे सजा लें। इस दिन माता पार्वती को सिंदूर का तिलक लगाकर लाल फूलों से तथा यानी कि सभी प्रकार की जो श्रृंगार की वस्तुएं हैं, माँ महा महागौरी को आप यानी कि भेंट करें, अर्पित करें। हाथों में मेहंदी लगाई जाती है। शाम के समय में विधिवत यानी कि पूजा करें। अपने पति के पैर छूकर प्रणाम करके उनका आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। दोस्तों, पूजन करते समय ही बायना निकाला जाता है, जिसे सीधा भी कहते हैं, जिसमें श्रृंगार की सभी ज़रूरी वस्तुएं रखी जाती है। साथ ही यह भी पहनने के लिए साड़ी, सूट वगैरह या फिर साथ में फल, मिठाई, भोजन दक्षिणा में रखी जाती है। जो भी आपके लिए सही लगता हो वो उन्हें आप ज़रूर रखें थाली में। एक थाली में इन सभी सामग्री को आप रखकर उनकी पूजा की जाती है। फिर परिवार में अपने सास को आप अपनी सास को या फिर अपनी ननंद को या फिर जो भी आपके घर में जो बड़ी महिलाएं हैं, सुहागिन महिलाएं हैं, उन्हें परिवार में उन्हें ये सामग्री सीधा ज़रूर आप दे दें। लेकिन सास है तो सास को ये थाली ज़रूर दें। सास को देते समय इस थाली में आप पूरी तरह से इसे सजा लें, अच्छी तरह से इसे सजा लें और इसमें पूरी सामग्रियाँ आप रख दें। और उनके सास को देने के बाद, सास को ये थाली के देने के बाद सास के पैर छूकर उनका आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। दोस्तों, इस दिन गाय माता को रोटी वगैरह भी आप ज़रूर खिलाएं। जो सामग्री आपने बनाई है उसे आप गौ माता को ज़रूर आप यानी कि व्रत खोलने के बाद उन्हें खिलाएं। तो इस प्रकार से आपको सास को यानी कि इस दिन जो थाली सजाते समय आपको विशेष रूप से उसमें सभी वस्तुएं आपको रख देनी है सास की थाली में और फिर दे देना है और फिर उनसे आशीर्वाद प्राप्त करना है। तो दोस्तों, ये था 2022 की हरितालिका तीज का व्रत और इसकी पूजा विधि किस दिन है, साथ ही सास की थाली के बारे में भी पूरी जानकारी दी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माँ पार्वती।